हलो दोस्तों मेरा नाम सौरफ खंडिल्वाल है मैं एक रिटेल जूलर ग्रो ग्रो स्ट्राइजिस्ट हूं पिछले दो वर्ट्शों में मैंने हजार से ज़ादा जूलर्स का strategy बनाके उनकी growth के plans बनाके उनके brand को evaluate करके उनकी growth को सुनिश्चित किया है यही नहीं हमने उनके multifaceted growth platform create किये हैं जहां पर वो अपनी sales को, अपनी conversions को different strategies के तरूँ, different tactics के तरूँ बढ़ा पा रहे हैं तो आईए दोस्तों आज समझते हैं यह अमारे उसी strategy का part है कि हम उनके staff को train करते हैं diamond की x, y, z हर एक चीज़ के उपर तो यह video उसी training का एक part है तो आज हम समझेंगे किस प्रकार की कितनी तरह की diamond settings होती है और खास कर solder में कितनी प्रकार की कितनी तरह की settings आती हैं ताकि customer जब हमारे सामने बैठे तो हम समझ पाएं और customer को भेतर समधा पाएं कि हाँ यह diamond की setting आप लिए best रहेगी तो चलिए शुरू करते हैं setting जो है बहुत important role play करते है diamond की outlook में diamond कैसा दिखेगा यह setting पे बहुत ज़ाधा निर्भर करता है color clarity cut carrot तो चार्सीज है लेकिन उसके beyond भी diamond में बहुत कुछ है क्योंकि diamond आप loose रखने वाले हो नहीं किसी ring में किसी tops में किसी pendant में कहीं न कहीं हम उसको stud कराएंगे stud माने जडाई करवाएंगे और studding के बाद diamond कैसा दिखेगा diamond का color कैसा निकल के आएगा यह बहुत ज़ाधा role उसमें setting का भी play करता है क्यों क्योंकि diamond के चारों तरफ जब gold आ जाता है तो gold की finishing कैसी है gold का color कैसा है gold में कितना ज्यादा उस पे polishing का marks है यह सब diamond reflect करता है और जब diamond reflect करता है तो diamond के color उसका reflection की वज़े से असर आता है तो दोस्तों बहुत ज़रूरी है समझना कि कौन सी setting किस तरह से क्या role play करती है diamond की look में तो आज हम समझेंगे diamond setting को diamond setting उस method को refer करता है जिसमें हम diamond को gold के अंदर बिठाते हैं या silver के अंदर बिठाते हैं प्लैटिनम के अंदर बिठाते हैं यह तीन materials हैं तीन metals हैं जिसमें diamond की setting की जाती है लेकिन इसमें सबसे popular metal जो है वो गोल्ड है गोल्ड के different colors आते हैं जैसे yellow, pink जिसको हम rose gold बोलते हैं white जिसको हम white gold बोलते हैं तो इन सभी प्रकार के metals में diamond की setting की जाती है बट कौन सी best है आईए समझते हैं diamond setting में दोस्तों बहुत सारे factors involved हैं क्या आप जानते हो वो सारे factors क्या हैं जिससे आपकी diamond की shine और shape पढ़ेगा तो यह कुछ setting के characteristics हैं जो हमने समझे हैं देखे हैं और आपको भी यह देखने समझने जरूरी है setting के कितने types होते हैं इस वीडियो में मैं आपको नौ तरह के types के बारे में जानतारी भूंगा उसकी look and feel कैसी होती है वो भी दिखा हूँगा setting क्यों कि जाती है ताकि हम अपने diamond की style और functionality को बढ़ा सके क्योंकि डबी में रखावा diamond को एक आमगा नहीं है जब मैं उसको रिंग में जड़ाई कर देते हैं तो उसकी beauty उसका style उसकी functionality बढ़ जाती है इन settings की testing भी ज़रूरी है क्योंकि जड़ाई होने के looks को enhance करने वाला design हो उसकी shape को enhance करने वाला design हो ना कि घटाने वाला तो बहुत important है setting की setting की type उसकी application उसकी testing और उसकी look यह characteristic decide करते हैं कि diamond कैसा मज़ा आएगा तो इससे पहले हम आगे बड़े मैं अपने बारे में आपको कुछ बताना चाहता हूं दिल्ली और मुंबे में हमारे offices हैं 25 साल से भी जाधा मुझे इस industry में experience हो चुगा है owners हमारी मुंबे में manufacturing facility है और कुरोल बाग और कूचा माजनी में हमारे offices हैं और आज की तारिछ में 20 से भी ज्यादा हमारे प्रिंचाइजी पार्टर्राइस है वी आर इंडिया's first to launch this type of training program जहां पर हम अपने साथ अपने जुड़े जुड़र भाईयों के sales staff को train करते हैं उनकी conversion और उनकी sales बनाने में जहां उनका diamond का sales बढ़ सके we are the first company in India to launch a framework जिस framework में कोई भी जुड़र आने के बाद उसकी growth 100% नहीं 200% होगी होगी margins और profits बढ़ेंगी बढ़ेंगे result 100% नहीं 200% आए गई आएगा यह यह यूनी और पहला framework पे इंडिया पर इंडिया पर इंडिया इंडिया जो उनकी growth को strategize करने के लिए काम कर रहा है इस community को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहा है इस वर्ल्ड फर्स्ट वो इंडिया जो वर्ल्ड फर्स्ट है वर्ल्ड की पहली किताब जोलर्स पे मैंने लिखी है और यह बुक लास्ट यर 2023 में पब्लिश हुई और यह अमेजन और प्लेप काट पर अवेलेबल है तो दोस्तों आईए वापिस चलते हैं अपने टॉपिक पर डावन सेटिंग पर क्योंकि डावन सेटिंग जोना बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है डावन की लुक और फील में एक तो अब हम अंडर्स्टाइंट करेंगे कि वह नौ टाइप्स ऑफ सेटिंग कौन कौन सी है उनमें से किस सेटिंग इस सोलेटर को हम बेक्न समस्झते अगा तो आयो यह पहली सेट शूराष सेटिग बोलते हैं इसरो यह रॉंग सेटिंग क्या है जो आपिम शोटे- सेटिंग गोट वह को प्रuite कारिअ लाद यर्द के सामने जो पिचिर है इसमें आप देख सेटे हैं चे आण धने इसको 6 प्राउंग सेटिंग गोटे इसी आर्नUST कर दोंग फौर प्रॉंग सेटिंग इसे में sets और त्री ना इक होती है six-prong भी अच्छी है four-prong भी अच्छी है six-prong obviously ज्यादा strong है four-prong थोड़ी उससे कम strong है लेकिन फिर भी डेली उसके साफ से दोनों ही चलती है और दोनों ही बिल्कुल ठीक है कोई भी उसमें ऐसा दिकत नहीं है कि four मेंसे जल्दी निकल जाएगा समझने की बात यह कि men's ring में four-prong ही चलता है six-prong नहीं आता है four-prong ही सुन्दर लगता है six-prong four-prong में जो basic फरक जो है सिर्फ प्रॉंग के numbers का है लेकिन उस सिर्फ numbers की वज़े से strength की differentiation क्रेशन क्रेट होती है इसलिए लेडिस रिंग में जो पतले डिजाइन है यानि नीचे पतला बैंड है उसमें हम यही सज़ेस्ट करते हैं कि उपर आप six-prong की सेटिंग लीजी अगर आपका बैंड नीचे ब्रॉड है तो आप four-prong सेटिंग लो तो वो four-prong में भी strength बनी रहती है इसके रावाए three-prong सेटिंग है यह हम सेजेस्ट करते हैं कि आप इसको ज्यादा तर कोशिश करके earrings और pendant के लिए इस्तिमाल करें रिंग के इस्तिमाल मिनिमम करें हां कुछ शेफ्स ही ऐसी हैं जैसे हार्ड है या पियर है यह रिंग में भी three-prong सेटिंग में ही सेट होगी four-prong सेटिंग में भ जादा सुन्दर लगी है बट राउन अगर नमेंड हो तो आप वो three-prong सेटिंग में नहीं लेंगे तो यह था दोस्तों वो सेट दरने के बेस्ट सेटिंग के तरीके कूंसी में कितने प्रॉंक्स कैसे होने चाहिए इसकी मैंने आपको जानकारी दी आगी चलते हैं यह है सेटिंग बेदल सेटिंग होता क्या है कि मेटल के अंदर याने की ढ की जो सेटिंग के अंदर की जाती है metal को stone के उपर चारो तरफ थोड़ा सा चड़ाया भी जाता है ताकि वो stone को diamond को hold कर सके और इसकी एक strip create करती जाती है जो diamond को जटे रहती है इस case में diamond बिल्कुल भी side से नीचे से visible नहीं होता diamond उपर की visibility भी diamond की घट जाती है और इस setting में diamond की shine भी फरक पड़ता है क्योंकि इसमें diamond का color आपको थोड़ा सा weak नजर आ सकता है और 99% case में आता ही है क्यों क्योंकि चारो तरफ gold से ढगा होगी जब चारो तरफ gold से ढग दिया तो gold की reflection भी आएगी और overall light की passing में कम हो जाती है setting में क्योंकि side से उपर से light की entry है वह हमारी थोड़ी कम हो जाती है जब उपर से light की entry कम होगी तो light reflection में भार कमाईगी तो इस वजे से यह setting लोग करवाते हैं जिनको चुटा diamond लेना है जिनको बेलियूज में जिनको दिक्कत होती है जो जादा jeans में जादा the travel करते है तो उंको जीन की shave में लाना में दिक्कत होती है generally yas Willी 여 यह setting कम चलती है लेकिन मुमें में भी bands जो आते हैं बैंड जिंगों बोलते हैं उन्हें इस तरह की setting आती है बट डैमेंड में shining और डैमेंड में reflection इस setting में कम हो जाता है वीओं बस्वे पार्ट बेजल सट एक फुल बेजल सेट हुए हमें सेट कर देखिए दोस्तों चैनल सेटिंग बना एक पैरलल सोने चांडी कीyes या प्लैटिनम की वाल क्रिएट केगी उसके साइड में हमने कट करके मदद ग्रूज बना के उसके अंदर डामेंड को बढ़ा दिया और फिर उसको हमने सेट कर दिया करना करता है हाथ क्या कि दुबारा बताता हूं पैरलन में हमने चैनल को बनाया यानि कि हमने ग्रूफ बनाया उसके अंदर डामेंड बैठा उपड़ से हमने उसको हैम्मर करके उसvallo to को रोग दिया थोड़ी सी टेकनिकल चीजें हैं इस तरह से शेटिंग का मैं खाली आपक नहीं आ जाएगा बट उससे ज़्यादा जरूरी है यह समझना कि यह सेटिंग क्या अच्छी है या नहीं है तो इस सेटिंग में भी डैमेंड की जो रिफ्लेक्शन है डैमेंड की जो शाइन है वो 95% तक पूरी रहती है यह सेटिंग ज़्यादा तर प्रिंसी टैमेंड के लिए यूजं के जाती है वे सब्सक्राइब गजैनोड के लिए यूजर डाईमेंड के लिए सपहा कि जाती है नहीं है क्योंकि यंदि इसे करते हैं चैनल में तो हर राउंड के बाद गैप नजर आता है उस जब के वज़े से वह डिजाइन थोड़ा सा कम अट्रक्टिव लगता है अलगी डाउंड भी राउंड भी चैनल से निए सेट होते हैं बट सेटिबल यह सेटिंग जो है वो प्रिंश जैमेंड या इसी प्रकार यह राउंड डैमंड है जो चैनल सेटिंग में अब देखेंगे हर राउंड के बाद गैप आ रहा है जबकि प्रिंसिस या रूबी में कोई गैप नहीं है तो उसकी सुंदरता एन्हांस ओर यह सेटिंग की वज़े से जबकि राउंड की सुंदरता थोड़ी हो जाती है हालांकि यह सेटिंग भी चलती है लेकिन कम तो यह थी दोस्तो चैनल सेटिंग आगे बढ़ते दोस्तों नंबर फॉर यह है पवे सेटिंग पवे में क्या होता है कि आप गोल्ड की प्लेट के उपर ही डामेंड के पीसिस बिठाए जाते हैं गोल्ड में छुट इसका प्लेट सेटिंग में नाम बोला जाता है इसमें आप देखेंगे कि डामेंड को गोल्ड के बिल्कुल सर्फेस में बिठा रखा है इससे एफेक्ट जो आता है वो एफेक्ट क्रियेट किया जाता है कि continuous string of diamond है यानि यह diamond की पूरी लड़ी बिची हुई है इस तरहे की सेटिंग लगती है और यह जनरली साइड के diamonds यानि मानले जाए सेंटर में solider है और साइड में diamond के लिए या bands के लिए यह सेटिंग काफी पॉपुलर है और काफी यूस की जाती है diamond जुल्डरी में तो यह है तो दोस्तों परवे सेटिंग इसके मैं आपको कुछ और वी examples द बना रखें गोल्ड के यह दोस्तों नेक्स्ट टेंशन सेटिंग टेंशन सेटिंग क्या है spring effect क्रिएट करता है यानि कि इसमें कोई भी काटे से diamond नहीं रुका हुआ गोल्ड के अंदर हमने दोनों तरफ एक हमने शैंक बनाया यानि कि हमने ग्रूव बनाये दोनों तरफ उस ग्रूव से diamond को रोग दिया अब यह जो गोल्ड है इसमें इस तरह से इसको क्रिएट किया गया है कि यह spring effect देता है यानि कि गोल्ड में हलका सा pressure से diamond को रोका हुआ ह स्प्रिंग के pressure से diamond को रोका हुआ है ना कि किसी प्रॉंड से ना कि किसी कांटे से इसमें जो प्रेशर दिया जाता है उस प्रेशर को अगर हम नापेंगे तो 65 से 95 Elbs का pressure इस पर एक्जर्ट किया जाता है ताकि वो stone जो है हमेशा वहीं होल्ड रहे बट दोस्तों यह सेटिं स्वेलिंग आ गई या आपका weight put down हो गया तो उसमें diamond निकलने का खत्रा बढ़ जाता है क्योंकि जब आपने ring उसी finger में पहनी है जिसका size बढ़िया और आप अपनी fist अपनी मुठी यानी बंद करेंगे तो वो diamond निकलने का खत्रा बन जाता है क्योंकि tension setting जो है वो थोड़ी किसी भी खुलेगी तो diamond भार आगा है तो यह setting बिल्कुल भी advisable नहीं है diamond को stud करने के लिए बट फिर भी यह चलती है लोग यूज़ करते हैं यह संदर बनाई जाती है इसके बहुत सारे वेरियंट आ इसमें बहुत सारे डिजाइंट साथे है मैंने हाँ आपे दो अपो दिखाए है थे नहीं कुछ नहीं परांग stacking की ते- रहे लेकिन प्रॉंग सेटिंग हमने क्या समझी थी वह हमने वहाँ समझी थी solidar diamond के लिए single diamond उठाए prongs बनाके यूज़ किया हुआ है यह metal के अंदर prongs को craft करके series of diamond यानि single sequel of diamond create किया जाता है और इसके side में जाली में उपर prong में बहुत सारे multiple designs प्राइन्स क्रियेट करें जा सकते हैं जो जिसमें बहुत सारी वेरियंट होते हैं इससे थोड़ी और सुन्दरता आ जाती है गोल्ड में डामेंड की जुल्डरी है तो आप देख सकते हैं यह एक्च्वल फिश्टेल सेटिंग है उपर आप देखेंगे कि एक सीरीज और डा आपको अब तक दीवी जानकारी आपको बहुत मजा रहा होगा तो बने रही है क्योंकि और सेटिंग्स मैं आपको इसके बाद दिखाने वाला हूं लेकिन मैं चाहता हूं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को भी लाइक करके शेर करें दोस्त है कि यह एक बड़ा सिंगल डामन है तो इसमें दोस्तों किया के जाता है कि मल्टीपल डामेंट्स बिठाए जाते हैं यानि कि जनरली अगर हम राउंड की बात करें तो साथ पीस का राउंड का प्रेशर बनाया जाता है जिसमें बाहर की तरफ छे पीस होते हैं और सेंटर में एक पीस थोड़ा सा नीचे दबा होता है जो भार के छे पीस से प्रेशर की वज़े से रुका होता है सेंटर पीस में कभी भी कोई काटे नहीं बनाया जाते हैं वो सेंटर पीस साइड के डामन से दबा के बिठा दिया जाता है और वो लोक ऐसी देता है जैसे एक सिंग इन सभी shapes में pressure setting बनाई जा सकती है using different shapes of diamond जैसे कि हमने बात की round pressure setting के लिए round use किया इसी तरह से हम pierce setting के लिए हम marquise और round का इस्तिमाल भी कर सकते हैं इसी तरह marquise setting के लिए हम princess और round setting का इस्तिमाल कर सकते हैं एक प्रेशर बनाने के लिए यानि कि इल्यूजन बनाने के लिए कि यह कोई यह एक सिंगल सॉलिटर लुखी है यह बहुत पॉपुलर सेटिंग है और इसके वेरियंट यूज है माउंट पे देखिए आप प्रेशर सेटिंग बना रखिए दूर से आप देखेंगे ये सिंगल पीस डैमेंड लगेगा इसमें भार के डैमेंड को उमने रुका हुआ है और सेंटर पीस भार के डैमेंड की वजह से रुका हुआ वो थोड़ा सा अलका सा दबाव भी होगा आप गौर करेंगे तो इसमें प्रेशर और चैनल सेटिंग दोनों के आपको एक्जैम्पल नज़र आ रहे हैं इसमें भी प्रेशर सेटिंग के एरिंग्स हैं यह पूरा प्रेशर सेटिंग का नेकलेस है दूर से आप देखेंगे तो यह आपको सॉल्टर सिंगल नाइन के नेकलेस लुक आईगी Pressure sitting में बहुत खास बात है कारिगरी Setting का बड़ा जबतस खेल है एक अच्छा कारिगर अच्छा pressure अच्छा एक solder का look दे सकता है वहीं एक थोड़ा सा हल्का कारिगर जिसके हाथ में कम सफाई होगी तो वहाँ पर यह pressure illusion नहीं create कर पाता है 100% तो बहुत ज़रूरी है workmanship इस सटेंग कैसी है हाला कि हर सटेंग में workmanship का बहुत important role है तो इसलिए workmanship का भी हमें ध्यान रखना है कि हम जहाँ सिज्वेरी ले रहे हैं भनवा रहे हैं वहां के workmanship best हो यह है दोस्तो flush setting farm setting bezel setting की तरह ही होती है फरक क्या है फरक यह है कि यहाँ पर crown visible होता है आप देखेंगे अगली photograph में यहाँ पर आप देखेंगे crown visible है जबकि bezel setting में bezel setting में पूरा crown visible नहीं होता महाँ पर और भी ज्यादा diamond को धग दिया जाता है यह फ्लश सेटिंग जनरली छोटे diamonds को बिठाने के लिए यूज की जाती है और इसमें जो most popular style है वो band style है band style यानि band rings, band men's ring उनमें फ्लश सेटिंग बहुत ज्यादा यूज की जाती है इसमें metal को चारो तरफ से diamond को धग दिया जाता है इस setting में diamond की shine और diamond की color पे definitely effect दाता है मैं इस setting को बड़े diamond के लिए suggest नहीं करता छोटे diamond में बहुत ज्यादा फरक नहीं पड़ता और finally दोस्तों सबसे आजकल काफी popular है illusion setting illusion setting क्या चीज है इसको pressure setting से लोग confuse करते हैं लेकिन pressure setting अलग type का illusion create कर रहे है लेकिन diamond से यह illusion setting है जो diamond से नहीं जबकि metal plate से create किया जाती है या mirror plate से create किया जाती है diamond के चारो तरफ एक इस तरह की high precision cutting metal plate भिठाये जाती है जिससे वह ऐसा effect देता है कि वह diamond बड़ा लगाओ लेकिन दोस्तों इस setting में बहुत बड़ी कमी है जैसे ही इस ring को आप tops को daily use में पहनेंगे और जैसे ही metal की यानि gold की finishing gold की जो rhodium polish है gold की जो polishing है वो जैसे ही डल पड़ेगी कुछ दिनों बाद ये illusion खतम हो जाता है और ये थोड़ा सा फिर बद्दा लगना चालो हो जाता है इसलिए दोस्तों हम इस setting को मना करते हैं कि आप daily use की items में ना खरीदें ना बेचें हाँ necklaces हो तो आप illusion setting का necklace रख सकत हैं क्योंकि वो daily use की item नहीं है वहाँ पर illusion बरकरार रहेगा बना रहेगा तो दोस्तों यह थी सारी settings जो अब तक आपने समझी यह example आप देख सकते हैं center illusion setting का टॉप्स में कैसे तरह से illusion बनाया हुआ है रामन के चारो तरफ एक plate लगा रखी है जिसमें वो diamond जो है अगर आप दूर से रखेंगे तो आपको बड़ा नजार आए यह ring है illusion plate setting के साथ multiple diamonds है center में और चारो तरह उनके plate बढ़ा रखी है gold की और उसकी cutting और rhodium इतना हाई होता है वह ऐसा रखता है diamond बढ़ा है लेकिन यह illusion सिर्फ जब तक रोडियम और polish है तब तक के लिए है जैसे ही deluse में illusion आप पहनेंगे खतम हो ले तो दोस्तों यह थी सारी settings तो मैं इस video को जो भी देख रहा है मैं उनसे request करूंगा कि आप इस sales staff training का part बनें क्योंकि यह sales staff training program इन्हेंस करता है उनकी learning बढ़ाता है उनकी skills में उनकी conversion में उनकी sales में और यह program जो बना हुआ है यह diamond jewelry पे focused program है जहां पर हम ना की सिर्फ diamond की regarding skills बल्कि वह objection handling कि किस तरह से आपको अपने customer को convert करना है किस तरह से अपनी sales को बढ़ाना है जिस वजह से आपकी profits और आपके growth हो तो यह इंडिया का एक लौता और only program है इस program के बारे में जानने के लिए आप हमें call कर सकते हैं इस दीवे नंबर पर डबल लाइन डबल लाइन वन ट्रपल लाइन पोर सेच्स क्या आप जानते हो diamond jewelry भी कट की grading की जाती है जी हां हम वन आप दी ऐसे ब्रैंड है जो diamond jewelry में कट की grading करते हैं कट ग्रीट की बारे में और जानने के लिए हमसे कनेक्ट करें diamond jewelry सिरफ color और clarity का खेल नहीं है कट अपने आप में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं और जानकारी के लिए आज ही हमें कॉल करें तो दोस्तो मेरा नाम सौरप कडिरवा था इस वीजियो को देखने के लिए अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद मैं अमीद करता हूं कि आज दी गए जानकारी आपकी skills को आपकी जानकारी को आपकी knowledge को customer handling को और improve करें थैंक यू सो मच हेव नाइस दे